Now we are discussing the changing trends in children's play. देखिए, पहले खेल का जो ख्याल था, तसव्वुर था, वो कुछ और था और अब जो खेल का तसव्वुर है वो कुछ और है। एक ज़माना वो भी था जब ये कहा जाता था कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे होगे ख़राब, यानी खेल को एक बुरी चीज़ समझा जाता था, लेकिन ऐसा नहीं है। एक दौर आया जब प्ले को अच्छी तरह से समझा जाने लगा कि इसके थ्रू हम बहुत कुछ कर सकते हैं। और एक वक्त में ऐसा था कि जब हम ये कहते थे कि जो खेल है उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड होना चाहिए। मसलन जैसे अभी हम कॉर्नर्स की ही बात कर रहे हैं कि अगर हमने ECE में कॉर्नर्स बना दिए, हमने बच्चे को मैथ के कॉर्नर पे बिठा दिया है, लैंग्वेज के कॉर्नर पे बिठा दिया है, और हम ये चाह रहे हैं कि वो हमारी मर्ज़ी से हमारे बताए हुए खिलौनों के साथ खेले, तो इसको स्ट्रक्चर्ड प्ले कहा जाता है। हम पहले भी कहते हैं कि स्ट्रक्चर्ड प्ले और रूल्स ओरिएंटेड प्ले प्ले की खूबियाँ नहीं रखते। मतलब किसी हद तक उसमें फ़िज़िकल या मेंटल मूवमेंट या एफर्ट तो हो सकती है, बट प्लेयर नहीं हो सकती। प्लेयर बच्चे हमेशा फ्री प्ले में महसूस करते हैं। तो ऐसे भी बहुत सी रिसर्चेज हुई कि एक तरफ बच्चे को कुछ स्ट्रक्चर्ड एक्टिविटीज़ दे दी गई, मसलन एक मैकेनिकल सेट था और उसने देख के बच्चे ने वो ट्रेन या जो भी स्ट्रक्चर था उसमें से ढूंढ के बनाना था। तो एक बच्चा जो पहले उसने बार बार तस्वीर को देखा, फिर उसने चीज़ें तलाश की, फिर उनको जोड़ने लगा और उनको बना रहा था, वो बहुत ज़्यादा इमर्स था अपना काम करने में, लेकिन खुश नहीं था। दूसरी तरफ एक बच्चे को मैकेनिकल सेट दिया गया और उससे कहा गया कि वो जो मर्ज़ी करे, तो उसने जो चीज़ें उसके सामने आई उनको उसने अरेंज करना शुरू किया और जो स्ट्रक्चर बना सकता था बनाया, ख्वाह वो मुकम्मल था ख्वाह वो नामुकम्मल था, लेकिन वो खुश था। उसकी वजह यह है कि उसको फ्रीडम थी, freedom of thinking, freedom of decision making, और उसको लग रहा था कि वो किसी पाबंदी से आज़ाद है। तो बिल्कुल इसी तरह हम ये चाहते हैं कि फ्री प्ले के थ्रू हमें ऑप्टिमल लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ अपने बच्चों को देनी चाहिए। आप हम अब सारे साइंटिस्ट और साइकोलॉजिस्ट इस बात पे बिलीव करते हैं कि फ्री प्ले के थ्रू सारे आपके एकेडमिक अचीवमेंट जो बेंचमार्क्स हैं वो पूरे होते हैं। ऐसा नहीं है कि बच्चे खेलेंगे तो ख़राब होंगे, वो कुछ लर्न नहीं कर रहे, बल्कि वो ऐसी चीज़ें लर्न कर रहे हैं जिनके बारे में आपने सोचा तक नहीं होता। डिसीजन मेकिंग है, रेजिलियंस है, थॉट प्रोसेस है उनका, लॉजिकल रीजनिंग है, ये सब चीज़ें वो फ्री प्ले के ज़रिए सीखते हैं। फिर है जी safe places for children's, rough and tough play are disappearing. आपका ख्याल है कि अच्छा बड़ी सेफ माहौल हमें देना है, चारों तरफ से चीज़ें हटा दें। हम खुद ही कहते हैं कि जी ख़तरनाक चीज़ें नहीं होनी चाहिए, एक कंट्रोल्ड प्लेस है, बच्चों के लिए मैट बिछा दिया है जी, वो वहाँ आज़ादी के साथ खेलें।
लेकिन चूँकि हम नेचर से दूर जा रहे हैं, नेचर से हम बच्चों का इंटरेक्शन नहीं कराते, तो जितने भी कंट्रोल्ड सेफ एनवायरनमेंट हम अपने बच्चों को ना जितने भी दें, उसका कोई फ़ायदा उस वक्त तक नहीं होता जब तक उनकी फ्री विल उसमें इनकॉर्पोरेटेड ना हो। तो हम ये कहते हैं कि आप अपने जो बच्चों का प्ले है उसको ना सिर्फ स्ट्रक्चर्ड करते जा रहे हैं, बल्कि बच्चों के अंदर जो problem solving techniques free play के ज़रिए पैदा होनी चाहिए थी, उसको भी आप पैदा नहीं होने दे रहे। देखिए, मसले होंगे तो उनका हल निकलेगा। अगर बच्चा किसी चीज़ से इंटरेक्ट करता है, हल्का फुल्का उसको कोई नुकसान भी पहुंचता है, वो बॉल को हिट करता है ग्राउंड में, वो फिसलेगा, वो गिरेगा, वो टकराएगा किसी चीज़ से, तो ऐसी सूरत में उसे ये समझ आएगी कि आइंदा उसे ये नहीं करना, या कोई ऐसा एक्शन होता है तो उसका रिएक्शन क्या होता है। इसलिए हमारी कोशिश ये होती है कि हम चाइल्ड इनिशिएटेड फ्री प्ले को बच्चों के अंदर तरवीज दें। जिस वक्त वो खेल रहे हों, हमें पता है कि उनके इर्द गिर्द कोई ख़तरनाक चीज़ नहीं, लेकिन हमें उनको हर चीज़ यूज़ करने की, इस्तेमाल करने की आज़ादी देनी चाहिए। भागें, दौड़ें, जो कुछ वो कर सकते हैं वो आज़ादी के साथ करें। और दूसरी बात यह है कि हमें ये ज़रूर देखना है कि कोई ऐसा खेल जिसकी नेगेटिव इम्प्लीकेशन, देखिए खेल एक आइसोलेटेड एक्टिविटी नहीं है, इसके अंदर पीयर्स भी इन्वॉल्व हैं, उनसे भी इंटरेक्शन है, जो उसके इर्द गिर्द आपका एनवायरनमेंट है उसकी भी इनपुट है। तो ऐसी सूरत में हमें सिर्फ ये देखना है कि हम इसकी कोई नेगेटिव इम्प्लीकेशन या मनफी नताइज ना आने दें और उसको पॉजिटिविटी के अंदर ही रखें, तो तब समझते हैं कि फ्री प्ले के जो नताइज हैं वो हम बेहतर से हासिल कर सकते हैं।